अब न्यू आईफोन्स के साथ आपको अडेप्टर देखने को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको अलग से परचेज करना पड़ता है अडेप्टर को, चार्जर को, जिसकी वजह से डुप्लीकेसी के बहुत ही ज्यादा चांसेस हो जाते हैं। क्योंकि एप्पल की जो ओरिजिनल अडेप्टर की प्राइस है वो दो हज़ार रुपये है, तो कई बार आपको यहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिल जाता है बारह सौ, तेरह सौ या फिर सोलह सौ रुपये में। तो काफी सारे लोग वहां से अडेप्टर्स को बाय कर लेते हैं अलग अलग सोर्सेज से, बट एंड में होता है कि उनको पता चलता है कि उनका अडेप्टर Fake है। तो किस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करना है Fake में और रियल में क्या डिफरेंस रहता है, एंड आपको कैसे और कहाँ से बाय करना चाहिए एप्पल का ओरिजिनल अडेप्टर, आज मैं आपको ये चीजें अच्छी तरीके से डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना एंड इसके बाद आपके Fake अडेप्टर्स को लेकर सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो हे गाइस, मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं GadgetsLife. Let's begin. Video में आगे बढ़ने से पहले make sure to subscribe this channel along with bell icon, क्योंकि इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूं। एंड स्पेशली अगर आप लोग आईफोन यूजर है तो आपके लिए चैनल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो अभी मेरे पास करंटली तीन अडेप्टर्स हैं, जिसमें कि दो ट्वेंटी वॉट्स के एंड एक फाइव वॉट्स का है। ट्वेंटी वॉट्स वाले अडेप्टर्स में से एक Fake अडेप्टर है, एक ओरिजिनल है। वहीं जो फाइव वॉट्स वाला अडेप्टर है वो भी ओरिजिनल है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे बॉक्स की क्वालिटी, आपको बॉक्स में कितना डिफरेंस देखने को मिलता है, क्योंकि ऑब्वियसली आप ओपन करने से पहले बॉक्स को ही देखोगे। तो अभी जो मेरे पास बॉक्स है ये Fake बॉक्स है। आपको देखने से ऐसा लग रहा होगा कि ओरिजिनल है, काफी अच्छी क्वालिटी है, बट ये Fake बॉक्स है, क्योंकि यहाँ पे मैंने इसको तुरंत ही देख के पता कर लिया था। इसकी जो प्रिंटिंग क्वालिटी आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे एक पिक्सलेशन सा हो रहा है, जब हम जूम करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं जो इमेज की क्वालिटी है इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, तो प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। अब जो पर्सन पहली बार अडेप्टर को बाय कर रहा है तो उसको यहाँ पे पकड़ना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो इन सब चीजों के सोल्यूशन आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में। स्टिल आप देख सकते हैं साइड बाय साइड आपको मैं कंपेयर करके दिखाता हूँ। तो सबसे बड़ा डिफरेंस ये होता है कि जो आपको बॉक्स पे स्टिकर्स देखने को मिलते हैं वो काफी सिमेट्री में अच्छी तरीके से अप्लाई करे गए होते हैं ओरिजिनल पे। फॉन्ट की क्वालिटी में डिफरेंस रहता है, आपको पहचानना होगा जो फॉन्ट है ओरिजिनल का वो कुछ इस तरीके का दिखता है। एंड जैसे कि मैंने बताया जो यहाँ पे फ्रंट में चार्जर की इमेज है वो बहुत ज्यादा फाइन नहीं है, उसकी क्वालिटी काफी चीप सी है। तो डेफिनेटली अगर इसको बहुत ज्यादा सस्ते में बनाया गया है, प्रिंट करा गया, तो यहाँ पे बजट की वजह से, कॉस्ट कटिंग की वजह से प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। तो ये तो हो गई सारी की सारी बात बॉक्स की। इसके बाद हम देख लेते हैं एक्चुअल में जो अडेप्टर्स है उसमें क्या डिफरेंसेस रहते हैं। तो अभी मैं कंपेयर करने वाला हूँ साइड बाय साइड दोनों ट्वेंटी वॉट्स को। आप देख सकते हैं दिखने में कोई भी डिफरेंस नहीं लगता है, बिल्कुल सेम लगते हैं। इनके डायमेंशन है वो भी बिल्कुल इक्वल है, मतलब कि दूर से आप बिल्कुल भी बता नहीं सकते कि कौन सा Fake है कौन सा ओरिजिनल है, बट डेफिनेटली कुछ डिफरेंसेस निकल कर आते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की। जो यहाँ पे मटेरियल यूज करा है ओरिजिनल अडेप्टर में वो थोड़ा सा ज्यादा फाइन है, ज्यादा स्मूथ है। जो यहाँ पे प्लास्टिक की क्वालिटी आपको थोड़ी सी सुपीरियर देखने को मिलती है, बट स्टिल जो पर्सन पहली बार बाय कर रहा है वो इन सब चीजों को देख के नहीं बता सकता कि असली है कि नकली है। तो आपको मैं बताता हूँ सबसे ज्यादा बड़ा डिफरेंस जो निकल कर आता है वो है यहाँ पे फॉन्ट में। तो आप देख सकते हैं साइड बाय साइड जब मैं इनको कंपेयर करता हूँ तो यहाँ पे जो प्रिंटिंग क्वालिटी उसमें काफी ज्यादा डिफरेंस है। जो Fake वाले का फॉन्ट है वो काफी नकली सा लग रहा है, मतलब कि बहुत ज्यादा फाइन नहीं है। एंड जो प्रिंट है वो यहाँ पे बॉडी के साथ बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से एम्बेडेड नहीं है, मतलब कि एक ही सरफेस पे नहीं है। एंड प्रिंटिंग की क्वालिटी बहुत ज्यादा स्मूथ नहीं है। वहीं आप देख सकते हैं ओरिजिनल वाले में मतलब कि बिल्कुल एक ही तरीके से मिल रखा है जो प्रिंट है बॉडी के अंदर ही। एंड आपको ये चीज हमेशा देखनी होगी कि एप्पल जब भी किसी भी चीज पे प्रिंटिंग करता है तो वो बहुत ज्यादा डार्क नहीं होती, कभी भी बहुत ज्यादा लाइट एंड काफी सटल होती है। वहीं आपको Fake वाले में हमेशा इंक की क्वालिटी बहुत ज्यादा डार्क देखने को मिलती है। एंड आप देख ही सकते हैं जो ओरिजिनल वाला उसमें जो एप्पल का लोगो काफी यूनिफॉर्म है, काफी अच्छा है। वहीं आपको Fake वाले में आउटलाइन सी देखने को मिलती है तो वो बिल्कुल भी ओरिजिनल नहीं लगता है। इसी के साथ जो मेरे पास फाइव वॉट्स का अडेप्टर है वो भी ओरिजिनल आपको दिखा सकता हूँ। तो मैं ट्वेंटी वॉट्स के साथ जब मैं कंपेयर करता हूँ असली वाले के साथ, आप देख सकते हैं जो प्रिंटिंग की क्वालिटी है अगेन बिल्कुल सिमिलर है। ये आप देख सकते हैं, इसको मैं कंपेयर करता हूँ Fake वाले के साथ तो जो फॉन्ट का स्टाइल है, फॉन्ट का कलर है, प्रिंट का जो टेक्सचर है, जो क्वालिटी है, हर चीज में आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। इसी के बाद आपको एक डिफरेंस यहाँ पे टाइप सी पोर्ट में भी देखने को मिलता है, जो जैक है उसमें भी डिफरेंस है। बट पहली बार जो पर्सन बाय कर रहा है, अगेन मैं बताना चाहूंगा, वो इन सब चीजों को नहीं देख पाएगा, तो इसलिए आपको मैंने बताया जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डिफरेंस निकल कर आता है वो यहाँ पे फॉन्ट की क्वालिटी। एंड अगर आपने एक बार ही ओरिजिनल अडेप्टर को देख लिया तो आपको यहाँ पे डिफरेंस फाइंड करना बहुत ही ज्यादा ईजी हो जाएगा। जब भी आपके पास Fake अडेप्टर आएगा तो आप आसानी से बता दोगे देखते ही कि ये Fake है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ वेट की, तो वेट में भी कुछ डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। जो Fake वाला उसका वेट है 58 ग्राम्स, वहीं जो ओरिजिनल वाला उसका वेट आपको तीन या चार ग्राम ज्यादा देखने को मिलता है, 61 या 62 ग्राम्स। बट ये चीज डिपेंड भी करती है कि आप Fake किस क्वालिटी का अडेप्टर ले रहे हो, क्योंकि Fake में बहुत सारी कैटेगरीज आती हैं, तीन सौ, चार सौ, एक हजार रुपए या फिर बारह तेरह सौ तक भी आती है। तो अब मैं आपको बताता हूँ फाइनली आपको किस तरीके से बाय करना चाहिए, कहां से बाय करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं शॉप्स की, आपको शॉप्स के थ्रू बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगा आपको बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए शॉप से, कि वही लोग यहाँ पे सबसे ज्यादा फ्रॉड करते हैं। एंड शॉपकीपर्स इवन इस तरीके से फ्रॉड करते हैं कि वो एक ही अडेप्टर को कुछ लोगों को एक हजार रुपए का बेचते हैं, कुछ लोगों को तीन सौ, चार सौ का बेचते हैं, एंड इवन जो कुछ न्यूबीज होते हैं उनको पंद्रह सौ तक का भी बेच देते हैं। तो आपको शॉप के थ्रू बिल्कुल भी बाय नहीं करना है जब तक आपको पता है कि वो एप्पल का ऑथोराइज्ड रीसेलर है एंड बहुत ही ज्यादा ट्रस्टेड पर्सन है, बहुत ही ज्यादा अच्छा बंदा है, तभी आपको उस शॉप से बाय करना है। वहीं इसके अलावा ऑनलाइन ऑप्शंस होते हैं, फ्लिपकार्ट या फिर अमेजन, आपको वहां से बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो डेफिनेटली आपको वहां से बाय करना चाहिए अगर आपको रिटर्न पॉलिसी देखने को मिलती है। अगर आपको रिटर्न पॉलिसी देखने को नहीं मिलती है तो स्टिल आपको मैं रिकमेंड करना चाहूंगा आपको फ्लिपकार्ट या फिर अमेजन से भी बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ्लिपकार्ट और अमेजन की कोई भी गलती नहीं है, बट कुछ सेलर्स होते हैं जो कि Fake प्रोडक्ट भिजवा देते हैं एंड रिटर्न या फिर रिप्लेसमेंट पॉलिसी नहीं होती है, जिसकी वजह से वो ऐसा फ्रॉड करते हैं। एंड वैसे भी आपको फ्लिपकार्ट फिर अमेजन पे सत्रह अठारह सौ रुपए इसका प्राइस देखने को मिलता है, वहीं एप्पल पे आपको दो हजार रुपए देखने को मिलता है। तो मेरे हिसाब से दो सौ या तीन सौ रुपए की वजह से आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, आपको ऑफिशियली एप्पल के थ्रू ही बाय करना चाहिए। एंड ऐसा बिल्कुल भी हो ही नहीं सकता कि आपको दो हजार रुपए का अडेप्टर कोई भी शॉपकीपर या फिर कहीं से बारह सौ तेरह सौ को मिल जाए डिस्काउंट में। बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि वो फ्रॉड ही करते हैं, Fake अडेप्टर आपको पकड़ा देते हैं, क्योंकि इसकी डुप्लीकेसी बहुत ही ज्यादा होती है मार्केट में। इन सब चीजों की कॉपी बनाना बहुत ज्यादा आसान होता है। अब आईफोन की कॉपी तो डेफिनेटली कोई बना नहीं सकता क्योंकि उसका जो आईओएस है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, बिल्ड क्वालिटी है, उसको देखते पता चल जाएगा कि ये Fake है कि ओरिजिनल है। बट एक्सेसरीज की कॉपीज बहुत ज्यादा बनती हैं, बहुत ज्यादा फ्रॉड होता है। सो गाइस I hope आपको कुछ समझ में आया होगा, आपको कुछ डिफरेंसेस पता चल गए होंगे ओरिजिनल में Fake में क्या डिफरेंसेस हैं, आपको कहां से बाय करना चाहिए and all the things. So guys अगर आपके अभी भी कोई डाउट्स हैं लाइटनिंग केबल को लेकर या फिर किसी और एक्सेसरीज को लेकर, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो अलग से बना दूंगा। And make sure to subscribe this channel now along with bell icon, क्योंकि मैं जो नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा उसको आप मिस ना कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। Till then take care.